Hi guys, hello and welcome back to my channel love beauty on duty. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पीरियड मिस होने से पहले ही आप अपनी प्रेगनेंसी को कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं। काफ़ी कपल्स के मन में पीरियड मिस होने से पहले ही ये जानने की जिज्ञासा रहती है कि प्रेगनेंसी कंसीव हुई है या नहीं हुई है। अक्सर महिलाएं ये मानते हैं कि पीरियड मिस होने पर ही ये पता चलता है कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं, जबकि फैक्ट ये है कि हमारे पीरियड साइकिल के बीच में भी बॉडी प्रेगनेंसी के संकेत देने लगती है। पीरियड डेट से पहले यानी कि हमारे पीरियड्स आने वाले होते हैं उससे पाँच से सात दिन पहले हमारी बॉडी में बहुत से बदलाव दिखते हैं। कुछ बदलाव हमारे पीरियड आने की तरफ इशारा करते हैं और कुछ बदलाव ये इशारा करते हैं कि आपका इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो चुका है, बच्चा आपके गर्भ में चिपक चुका है, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं उन संकेतों के बारे में जो कि पीरियड मिस होने से पहले ही आपकी प्रेगनेंसी को कंफर्म कर देंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा।
पहला बदलाव है स्पॉटिंग होना। आपका पीरियड शुरू होने के एक सप्ताह पहले हल्के गुलाबी या भूरे रंग की ब्लड स्पॉटिंग हो सकती है। इसे इम्प्लांटेशन कहा जाता है और इससे बेचैनी और हल्की ब्लीडिंग हो सकती है क्योंकि फर्टिलाइज हुआ अंडा गर्भाशय की परत से जुड़ जाता है। स्पॉटिंग को कभी-कभी पीरियड समझने की गलतफहमी हो सकती है, हालांकि ये खून का जो रिसाव है वो आमतौर पर बहुत हल्का होता है। दूसरा है सिर चकराना या फिर सिर में दर्द या फिर भारीपन होना। सिर चकराना गर्भावस्था का एक शुरुआती संकेत है जो कई गर्भवती महिलाओं को प्रभावित करता है। बिना वजह आपको नींद खुलने पर सिर दर्द या भारीपन होता है या फिर हल्के चक्कर आते हैं तो ये प्रेग्नेंट होने का एक शुरुआती लक्षण हो सकता है। अधिकतर महिलाओं में गर्भ धारण करने के बाद ये लक्षण सबसे पहले नजर आता है। अगला है पेट फूलना। पीरियड मिस होने से पहले पेट फूलना या पेट में ऐंठन होना प्रेगनेंसी के सबसे आम लक्षणों में से एक है। ये लक्षण प्रोजेस्टेरोन बढ़ने के कारण होता है। अगला है शरीर से होने वाले डिस्चार्ज में बदलाव होना। सर्वाइकल डिस्चार्ज बढ़ना शुरुआती प्रेगनेंसी का संकेत है। इम्प्लांटेशन के बाद सर्वाइकल डिस्चार्ज गाढ़ा हो जाता है और तब तक बना रहता है जब तक कि आपका पीरियड मिस ना हो जाए। पेशाब करते समय आपको चुभने वाली सनसनी महसूस हो सकती है। इसके अलावा आपकी विजाइना वाले हिस्से के आसपास खुजली और बेचैनी भी हो सकती है। अगला है स्तन कोमल और सूजे हुए होना। पीरियड मिस होने के एक हफ्ते पहले आपको स्तनों में बेचैनी, दर्द, भारीपन या गहरे रंग की घेरे दिखाई देने लग जाते हैं। प्रेगनेंसी के बाद एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का स्तर बढ़ने के कारण महिलाओं के स्तनों में बेचैनी और दर्द होने लगता है।
अगला जो बदलाव है वो है यूरिन ज़्यादा आना, यानी कि जल्दी जल्दी पेशाब आना।
आपको पीरियड मिस होने से पहले ही बार बार पेशाब करने की ज़रूरत महसूस होने लग सकती है। ऐसा नहीं है कि आप ज़्यादा पानी पी रहे हैं या फिर मौसम ठंडा हो गया है, बल्कि बार बार टॉयलेट जाने का प्रेशर होना भी प्रेगनेंसी के शुरुआती अहम लक्षणों में से एक है। अगला है अचानक से तेज़ भूख लगना। आपने खाना खाया लेकिन थोड़े में ही मन भर गया और फिर से कुछ ही देर में फिर से तेज़ भूख लग गई। ऐसी क्रेविंग संकेत होती है आपकी Early pregnancy का। अगला है बहुत जल्दी गंध महसूस होना। प्रेगनेंसी की वजह से शरीर में होने वाले बदलाव आपको गंध के प्रति संवेदनशील कर देते हैं। इससे आप हल्की सी महक भी जल्दी सूंघ लेते हैं। तो आपको हर जगह से तेज़ महक आने लगे तो समझ जाए कि अब आप माँ बनने जा रही हैं। अगला है मॉर्निंग सिकनेस। सुबह के समय उल्टी जैसा महसूस, जी घबराना, पसीना आना, ये भी प्रेगनेंसी का इशारा करते हैं। अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है तो प्रेगनेंसी टेस्ट करने में आपको देर नहीं करनी चाहिए। अगला है अजीब सी कमज़ोरी होना। बहुत जल्दी थकान या थकावट प्रेगनेंसी के सबसे आम शुरुआती लक्षणों में से एक है। भले ही आपने सात से नौ घंटे की नींद ली हो तो भी ऐसे काम आपको थका हुआ महसूस करा सकते हैं जिन्हें करते समय आपको पहले कभी कोई परेशानी महसूस नहीं होती थी। प्रेगनेंसी में हार्मोनल चेंजेस का असर सीधा फीमेल बॉडी के एनर्जी लेवल पर पड़ता है। अगर आप बिना वजह थकान महसूस करते हैं, थोड़ा भी चल नहीं पाती है,
तो समझ लें कि गुड न्यूज़ सुनाने का वक्त आ गया है। अगला है ऐंठन होना। इनकमिंग पीरियड्स या फिर प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, यह संकेत भी हो सकता है कि आप प्रेग्नेंट हैं। जब भ्रूण गर्भाशय में प्रत्यारोपित हो जाता है तो कभी-कभी महिलाओं को ऐंठन और दर्द का अनुभव होता है। हालांकि हमेशा ऐसा नहीं होता, लेकिन यह एक सकारात्मक संकेत है। इसके साथ-साथ अगर आपके पीरियड्स है वो टाइम पर नहीं आए और कुछ दिन पहले आपने संबंध बनाए तो ये आपके प्रेग्नेंट होने का शुरुआती लक्षण हो सकता है। ऐसा होने पर आप तुरंत टेस्ट करें या डॉक्टर के पास में जाएं। वैसे प्रेगनेंसी में पीरियड्स की डेट के करीब हल्की ब्लीडिंग भी हो सकती है, इस बात को लेकर भी अलर्ट रहें। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।